हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो नवकार सिस्टम्स मेरा नाम मौलिक जैन है और इस वीडियो में हम एक्सेस कंट्रोल पैनल के साथ एलेक्ट्रोनिक लॉक की वर्किंग को दिखा रहे हैं साथ में हमने एक डोर एक्सेस बेल भी यूज की हुई है जो कि हम नॉमली ऑफिसेज में के सनली कोई यूज करते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं कि बेल में के लका बटन है यह बेल बजाते है तो यह अब कोई भी, जो डोर पर आया है उसको जिसके पास एक वीजिटर है जिसके पास टास आई पास ऐक सक्सेस नहीं है और उन्हें अंदर जाना और बरन बना तो वो bell बजा करके बता सकता है कि there is somebody on the door और कोई अंदर से button दबा करके lock को खोल सकता है तो यह है जैसे कि हमने यहाँ पर card को add किया हुआ है यह हम card को यहाँ शो करते हैं अब जैसे यह card को हमने lock position में किया है और यह card show करने से lock खुल रहा है यह देखिए यह card lock position में है और यह हमने card show किया लॉक खुल गया इसमें card और password add करना बड़ा ही असान है यह तो password भी इसमें add किया हुआ है जैसे कि डबल वन डबल टू डबल त्री हैश यह देखिए यह लॉक खुल गया है अब हम एक card add करना के बारे में जानते हैं कैसे इसमें card add किया जा सकता है यह देखिए अब जब हम card add कर रहे हैं तो फिल हालत कुछ नहीं हो रहा है अब मुझे इसमें card add करना है तो hash 1,2,3,4,5,6 hash और उसके बाद हम 1 और card को हम show करेंगे और उसके बाद hash दबाएंगे यह हमारा card add हो गया नए card भी हमारा add हो गया अब हम नए card से इसको access कर सकते हैं इसी तरीके से password अगर हमें add करना है तो हम करेंगे hash 1,2,3,4,5,6 hash फिर 2,1 और माल लिजे password में जा लगना है 44556 hash यह हमारा password भी अंदोल हो गया है अब हम इस password से यह lock को खुलेंगे यह मैं lock को कर देता हूँ डबल फो, डबल फाइफ, डबल शेक्स hash यह देके lock खुली है इस तरीके से हम इस system को work कर सकते हैं इस door access system को हम कहीं पर भी install easily करा सकते हैं जैसे कि office का जो button door है या aluminum door है, या metal door है वहाँ पर यह install किया सकता है अगर आपको इस तरह के lock की, installation की या आपको wholesale की या requirement किसी भी तरह की आपको business requirement इस तरह के lock की रहती है तो आप आप में नीचे दिये हुए numbers पर contact कर सकते हैं thanks for watching the video